दोस्तों स्वागत है आप सभी का world affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day और पीवाईक्यूज। और आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं aman sir wifistudy सोड़ा, आपको PDF मिल सके और मेरे फ्री सेशन भी आपको मिल सके। जैसे कि मैं अभी आपको सेवन ए एम से लेकर टेन ए एम तक live current affair special marathon कराने वाला हूँ, इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में करंट अफेयर मेगा रिवीजन के नाम से मिलेगा, जिसका आपको रेफर कोड यूज़ करना लाइव अमन, जिससे आप फ्री क्लास में एंटर कर सके। तो इसे लाइव जरूर देखिएगा, टेलीग्राम चैनल पर भी इसका लिंक होगा। आज के दिन की शुरुआत करते हैं। आज है 16 November, international day of tolerance आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। देखिए इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है सो that हम अवेयर करा सके हर एक व्यक्ति को कि हर एक इंसान का, हर एक कल्चर का जो है यूनिकनेस है, तो उसको म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग में सेलिब्रेट करना ज़रूरी है। एनकरेज करना लोगों की, हमें अपना एक दूसरे के अंदर टॉलरेंस पावर होनी चाहिए, दूसरे के कंसेप्ट को, दूसरे के कल्चर, ठीक है, ट्रेडिशन को फॉलो करने की। चलिए दूसरा इसमें क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसे 1966 के रेजोल्यूशन के साथ पास किया गया था, तब से ये 16 नवंबर को ऑब्जर्व किया जा रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज का पहला, देखिए हाल फिलहाल में डिफेंस सेक्रेटरी ने एनडीसी में एक बुक को लॉन्च किया जिसका टाइटल था फोर्स इन स्टेट क्राफ्ट। तो डिफेंस सेक्रेटरी का नाम पूछा गया तो डॉक्टर अजय सिंह है। देखिए पूरा डिटेल जान लेते हैं। इन्होंने इस बुक को जो लॉन्च किया है, ये लॉन्च किया गया है नेशनल डिफेंस कॉलेज में लॉन्च किया गया है। देखिए इसको रिलीज जो किया है वो डिफेंस सेक्रेटरी ने किया है, लेकिन एडिट किया गया बुक को किसके द्वारा, ध्यान रखिएगा एयर मार्शल दीप्तेंदु चौधरी जी जो है उनके द्वारा, और president chair of excellence ND NDC के जो है air marshal air vice marshal Arjun Subramaniam ji इनके द्वारा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है और ये लोकेशन न्यू दिल्ली। और दूसरा इस किताब में जो है बहुत सारे जो कंटेंट को दिया है वो बुक का ऐसे कंपाइलेशन फॉर्म दिया गया है। एग्जाम्पल के तौर पे कंपाइलेशन जो है वो काउंटर इंसर्जेंसी का है, कन्फ्लिक्ट नॉर्थ ईस्ट में जो है उसका, एयर पावर का, न्यूक्लियर पोस्टर्स का, इन सब चीज़ों के बारे में। और कुछ एमिनेंट पर्सन हैं, एग्जाम्पल जम्मू कश्मीर के जो गवर्नर रह चुके हैं एन एन बोरा जी, और विवेक विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन के डायरेक्टर और डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हमारे जो रह चुके हैं अरविंद गुप्ता जी, इन सभी को एंडोर्स किया गया है और सभी आर्म फोर्सेस के जो कंट्रीब्यूशन है उनके बारे में भी बताया गया। चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हाल फिलहाल में इंडिया को रिटर्न बैक मिला है अन्नपूर्णा आइडल, जो कि यूपी से चुराया गया था सौ साल पहले। ये कहाँ से रिटर्न मिला है, कौन से देश से, तो कनाडा इसका आंसर है। इसके ऊपर डिटेल फॉर्म में क्वेश्चन आ सकता है। देखिए ये आइडल अब इंडिया के पास आ चुका है, कनाडा से इसे रिटर्न बैक लाया गया। तो उसके बाद जो यूपी के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ जी ने इन, इन्होंने इस आइडल को इंस्टॉल भी कर दिया। माँ अन्नपूर्णा देवी का ये जो आइडल है इसे काशी विश्वनाथन टेम्पल जो वाराणसी का प्रसिद्ध टेम्पल है वहाँ पे इंस्टॉल किया गया है। ठीक है, सौ साल पहले इसे जो है यूपी से ही चुराया गया था, इसलिए इसी लोकेशन पे इसे इंस्टॉल भी किया गया है। माँ Annapurna definitely consider as the goddess of food and nourishment. और इसका आइडल का मे भी पूछा जा सकता है कि कितना इसका साइज है, तो 17 centimetre by height, 9 centimetre by breadth and 4 centimetre thickness है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। We all know कि अभी जैसे 2014 से लेके अभी तक की अगर हम बात करें तो बहुत सारे ऐसे हेरिटेज आर्टफैक्ट हैं जो हम रिटर्न ला चुके हैं और अभी एफर्ट चल रहा है कि हम श्रीनगर सॉरी सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड और बेल्जियम ऐसे देशों से और इवन अमेरिका से बहुत सारे जो आइडल्स लिए गए थे उन सभी को रिटर्न लाए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा सकता है। चलिए, हाल फिलहाल में चीफ मिनिस्टर कौन सी स्टेट के हैं जिन्होंने नाम आप सभी जानते हैं, स्टेट चरणजीत सिंह चन्नी है, तो ऑब्वियसली पंजाब है। और इनके द्वारा एक अनाउंसमेंट की गई है कि पंजाब में पंजाबी लैंग्वेज जो है स्कूल्स में बच्चों के लिए कंपलसरी होगी। इंपॉर्टेंट डिटेल जान लेते हैं। देखिए, इनका जो अनाउंसमेंट है ये जो है बाय बिल आया है, ठीक है। हाल फिलहाल में पंजाब असेंबली ने पास किया है Punjab learning of Punjabi and other language amendment bill 2021 और इसका पर्पस ये है कि इसमें इस बिल के अनुसार पंजाबी को कंपलसरी सब्जेक्ट बनाया जाएगा एक से लेके दस स्टैंडर्ड तक के स्टूडेंट्स का स्टेट में एनफोर्स भी किया जाएगा। और इसका ऐसा नहीं कि सिर्फ एक इजी सा बिल है, इसमें ये भी लिखा गया है इस बिल के अनुसार कि अगर कोई भी कंपलसरी इस इस बिल को, इस स्टेटमेंट्स को आगे नहीं करता है, ठीक है, फॉलो, तो उन्हें दो लाख का फाइन भी हो सकता है, ठीक है, if they are not following. ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। तो ये क्लास फर्स्ट से लेकर टेंथ तक हो। उसके अलावा पं, जो पंजाब की विधानसभा है उन्होंने एक और बिल पास किया है, वो बिल ये है Punjabi official language amendment bill 2020। इसके तहत जितने भी ऑफिशियल पंजाब में होंगे उनको अपने ऑफिशियल बिजनेस को पंजाबी लैंग्वेज में ही कंडक्ट करना पड़ेगा और अगर वो कंडक्ट नहीं करते हैं they have to give the fine up to five thousand rupees, पाँच हज़ार तक का उन्हें फाइन वहाँ पे भी देना पड़ेगा। तो दो दिल दो जो है ये आ, पास किए गए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। हाल फिलहाल में कौन सा एडिशन हुआ रहा है? इंडिया थाईलैंड जो कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल है इंडिया थायो कोरपाट, जो कि नवंबर में ही कंडक्ट किया गया अंडमान सी में। तो ये कौन सा एडिशन है? थर्टी सेकेंड एडिशन है, जो कि बारह से चौदह नवंबर के बीच में हुआ है। इतना इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है इस पर कि इंडिया की जो नेवल शिप है कौन सी, तो इंडिया की नेवल शिप करमुक जो है इसने पार्टिसिपेट किया है, है ना, जो। और साथ के साथ थाईलैंड का भी पूछा सकता है, तो थाईलैंड का जो है आई I T M S जो है इसके द्वारा पार्टिसिपेट किया गया इस पूरे इवेंट में। डेफिनेटली हम सभी जानते हैं कि ये जो पूरा मैरीटाइम पूरा जो पेट्रोल है दोनों देशों के बीच में होता है, इसका टारगेट बस इतना है कि इंडिया को, इंडियन ओशन को एक सेफ जोन बनाया जाए सो that जो ट्रेड है यहाँ पे अच्छे से हो पाए। तो इसलिए कोरपाट बाय एनुअली होता है। कब होता है? बाय एनुअली होता है और ये 2005 में जो है स्टार्ट कर दिया गया था, ठीक है, एनुअली बाय एनुअल इवेंट है और 2005 में स्टार्ट किया कर दिया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा सकता है। अब ये इंडिया किस लिए कर रहा है? इंडिया का एक विजन है SAGAR, security and growth for all in the region. इसके तहत इंडियन नेवी चाहती है कि जितने भी देश इंडियन ओशन रीजन में है वो प्रोस्पर करे, मैरीटाइम सिक्योरिटी इंक्रीज करे, इसलिए इसमें कॉर्पोरेट का एक बड़ा योगदान है, ठीक है, इन दोनों देशों की इस एक्सरसाइज का बहुत बड़ा योगदान है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, हाल फिलहाल में कौन से दो कंट्री जो हैं ये फर्स्ट मैच खेलेंगी वुमेन्स क्रिकेट टी ट्वेंटी का?
जो कि अपना डिबेट करने वाला है बीस बाईस कॉमनवेल्थ गेम्स में। तो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये मैच होगा। पहले मैं इसकी डिटेल बता दूं। देखिए, पहली बात तो कॉमनवेल्थ होने वाले हैं बर्मिंघम जो इंग्लैंड है वहाँ पर होंगे बीस बाईस के, और इसमें इससे पहले तक जो है क्रिकेट खेल को नहीं डाला गया था। ये पहली बार ऐसा होगा कि वुमेन क्रिकेट टीम जो है टी ट्वेंटी में टी ट्वेंटी फॉर्मेट के तहत जो है कॉमनवेल्थ में पहली बार पार्टिसिपेट कर रही है। पहली इंपॉर्टेंट चीज़ ये, तो ये आ सकता है क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब कोई कहेगा सर कि फर्स्ट टाइम वुमेन पार्टिसिपेट कर रही है तो इससे पहले क्या कभी क्रिकेट का टूर्नामेंट हुआ? तो हाँ हुआ था। लास्ट टाइम क्रिकेट जो है लिस्ट ए मैन टूर्नामेंट जो है 1998 कॉमनवेल्थ हुआ था, ठीक है, कुआलालंपुर मलेशिया वहाँ पे हुआ था। और उसके बाद जो है अब बीस बाईस के मैच में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पहली बार जो महिलाएं जो है टूर्नामेंट में हिस्सा लेंगी क्रिकेट में। और जो पहला मैच होने वाला है वो ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में ही होने वाला है, ठीक है, कहाँ पे, ठीक है, एक्सपेक्टसोन जो स्टेडियम है वहाँ पर होने वाला है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाईस ट्वेंटी ट्वेंटी टू में होगा, बीस बाईस में होगा, उनतीस जुलाई को क्वेश्चन आने के चांसेस है वैसे इसमें। चलिए देखिए, कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा हाल फिलहाल में एक अवेयरनेस कैंपेन लॉन्च करी है, सफाई मित्रा सेफ्टी चैलेंज। तो important ministry of housing and urban affairs. देखिए आप सभी जानते हैं अभी थोड़े ही दिनों में उन्नीस नवंबर उन्नीस नवंबर को जो है वर्ल्ड जो टॉयलेट डे जो है इसे ऑब्जर्व किया जाएगा। तो उसी को आगे कंटिन्यू करने के लिए सेंटर ने, गवर्नमेंट ने एक week long awareness campaign launch किया, सफाई मित्रा सुरक्षा चैलेंज, ठीक है। इस ये वर्ल्ड टॉयलेट डे सेलिब्रेशन का हिस्सा है जो कि ministry of housing and urban development के द्वारा लॉन्च किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा सकता है, जिसमें 246 सिटी जो है वो पार्टिसिपेट करने वाली है इस पूरा सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज में अक्रॉस द कंट्री। और इसमें मिनिस्ट्री करने क्या वाली है कि मिनिस्ट्री जितने भी ऐसे इरेडिकेट करने की कोशिश करेगी, जितने भी क्लीनिंग सेवर्स हैं उन सबको, सेफ्टी टैंक जो है इन सबको चीज़ों को क्लीन करवाने की कोशिश होगी, है ना, इंपॉर्टेंट है। और ये भी ध्यान रखिएगा कि जो अभी बीस बाईस का स्वच्छ सर्वेक्षण लॉन्च होने वाला है उसमें भी बहुत सारे चैलेंजेस हैं, तो मिनिस्ट्री उन सब चीज़ों पे भी फोकस करेगी। और इस बार जो है मॉनेटरी इंसेंटिव अवार्ड भी रखे जाएंगे शहरों पर। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर किसी शहर का दस लाख तक का पॉपुलेशन है तो अगर वो फर्स्ट प्राइज़ जीतते हैं तो उनको बारह करोड़ का जो है प्राइज़ है, और तीन से दस लाख की पॉपुलेशन के लिए फर्स्ट प्राइज़ का दस करोड़ का प्राइज़ है, और तीन लाख तक की अगर जो है पॉपुलेशन उस हिसाब से प्राइस और मिलेंगे। तो इस बार ही जो है मॉनेटरी इंसेंटिव रहने वाले हैं अगर आप इस कैंपेन के साथ इन टारगेट्स को पूरा करते हो तो। इम्पोर्टेंट है। इन विच सिटी, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सॉरी ये क्वेश्चन आने के चांसेस हैं।
कौन सा ऐसा स्टेट है जहाँ पर न्यूमोकोकल जो कंजुगेट वैक्सीन है, सी पीसीवी जो वैक्सीन प्रोग्राम है उसे स्टार्ट किया गया। तो पीसीवी वैक्सीन प्रोग्राम को कर्नाटका में स्टार्ट किया गया। देखिए आप सभी जानते हैं निमोनिया एक बहुत बड़ी दिक्कत है, तो निमोनिया का जो सॉल्यूशन है वो पीसीवी ही जो काउंट किया जाता है under universal immunisation programme. PCV को अब जो है कहाँ पर लॉन्च किया जा रहा है, ठीक है, वर्ल्ड निमोनिया डे के दौरान ही इसे जो है कहाँ पे लॉन्च किया जाएगा। मैंने अभी आपको बताया कि इसे जो है कर्नाटका में लॉन्च किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रोग्राम का टारगेट क्या है, एम क्या है, सो that लोगों को अवेयर कराया जा सके इसके बारे में कि जो निमोनिया है इससे, ठीक है, दिक्कत बहुत सारी होती है, तो इसकी मोर्टेलिटी को रिड्यूस करने के लिए जो है पीवीसी पीसीवी का जो है यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए ये क्या है, तो न्यूमोकोकल जो है एक ग्रुप ऑफ डिसीज़ है जो बैक्टीरिया की वजह से होता है, और इसमें लीडिंग कोज क्या होता है कि पाँच साल से कम उम्र के बच्चे जो है निमोनिया के शिकार होते हैं। ठीक है, अगर आंकड़े देखे जाए इंडिया में तो 1.2 मिलियन चिल्ड्रन जिनका पाँच साल की आयु से कम में मृत्यु हो रही है, उसमें से 15.9% जो मृत्यु है वो सिर्फ और सिर्फ निमोनिया की वजह से है। और अब ये जो पीसीबी है ना, ये एक सेफ एंड इफेक्टिव प्रिवेंटिव है इस डिसीज़ का, सो that की जो है मोर्टेलिटी रेट जो है कम हो। इसको बस एक पर्टिकुलर समय पे वैक्सीनेशन होना चाहिए। ठीक है, दो प्राइमरी डोज होते हैं इसके, एक छः वीक में और एक फोर्टीन वीक में, और ये रिक्वायर्ड होते हैं। चलिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। हाल फिलहाल में आनंद शंकरा पांड्या जी, इनका निधन हुआ, ये फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट थे कौन से ऑर्गेनाइजेशन के? तो ये विश्व हिंदू परिषद के फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट थे। इनकी जो मृत्यु है 99 की एज में हुई। ये एक प्रसिद्ध प्रोलिफिक ऑथर थे और पब्लिक इंटेलेक्चुअल रह चुके हैं। हिस्ट्री और पब्लिक पॉलिसीज़ के ऊपर इन्होंने बहुत कंटेंट भी लिखा है। ठीक है, अगर बात करी जाए कि विश्व हिंदू परिषद क्या है, तो विश्व हिंदू परिषद की स्थापना 1964 में हुई थी एम एस गोलवलकर के द्वारा और एस एस आप्टे के द्वारा, इन कोलैबोरेशन विद स्वामी ज्ञान जो है इनके कोलैबोरेशन में हुआ था। और इसका विश्व हिंदू दिवस का जो पर्पस है कि हिंदू सोसाइटी जो है हिंदू धर्म को प्रोटेक्ट करना इन their own way, और दूसरा इम्पोर्टेंट ये है कि बाकी जो हिंदू टेम्पल्स हैं उनको रिनोवेट करना और अदर पर्पस ऑल्सो। चलिए, तो इम्पोर्टेंट है हिस्टोरिकल रेवोल्यूशन जो रेजोल्यूशन है हाल फिलहाल में किस देश से संबंधित है? ये संबंधित है चाइना से, ये चाइना से संबंधित है। और इसके तहत जो है हाल फिलहाल में जो चाइना के प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, इनको बहुत ज़्यादा पावरफुल बना दिया गया है इसी रेजोल्यूशन के तहत। कैसे पावरफुल बनाया गया? देखिए, ये रेजोल्यूशन चाइना में सिर्फ तीन ही बार हुए हैं। पहली बार 1945 में हुआ था, माओ जिदोंग ने किया था ये रेजोल्यूशन, उनके समय में आया था। दूसरी बार 1981 में आया था जो डेंग शियाओपिंग के द्वारा हुआ था। ठीक है, तो अब जो तीसरा हिस्टोरी हिस्ट्री जो रेजोल्यूशन है अब प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के दौरान आया है। ठीक है, इसके तहत अब जब तक लाइफ लॉन्ग जो है शी जिनपिंग जो है प्रेसिडेंट रहेंगे थ्रू आउट हिज लाइफ। तो मतलब इनकी अनाउंसमेंट है थर्ड टाइम, थर्ड टेन्योर में ये एक्सटेंड करके और साथ के साथ अब ये चाइना के throughout the life ruler रहने वाले हैं। और ऐसा ये हिस्ट्री में सिर्फ तीसरी बार हो रहा है, पहले मैंने आपको बता दिया दो बार कब हुआ है। तो ये डेफिनेटली आप देख सकते हैं लॉन्ग लास्टिंग पावर के लिए ये रेजोल्यूशन लाया गया है और इससे चाइना का जो कंसेप्ट है कम्युनिस्ट होने का, वो कंसेप्ट और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रहा है। ठीक है, चलिए देखते हैं आज के क्विक पॉइंट। रिसेंटली तेरह स्टूडेंट जो है इन्फेक्ट हुए हैं नोरो वायरस से, ये कहाँ पे, केरला में। दूसरा important question, stop giving special treatment to India, ऐसा कहना है किसका, टर्की का। टर्की ने ऐसा कहा है कि यूके जो है स्पेशल जो है ट्रीटमेंट दे रहा है ऑब्वियसली, है ना, कैपेबिलिटी मैटर्स। और दूसरा इम्पोर्टेंट है कि असम राइफल की अगर बात करी जाए, हाल फिलहाल में असम राइफल पर पीपल लिबरेशन आर्मी ने अटैक किया, कहाँ पर, स्टेट पूछा जा सकता है डायरेक्टली, मणिपुर इसका आंसर होगा। ठीक है, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने eighteen century women warrior birthday जो है सेलिब्रेट किया है, अनेक अवाम बर्थ एनिवर्सरी, तो कौन सा स्टेट है, तो कर्नाटका के द्वारा। कल मैंने एक सवाल पूछा था, ठीक है, पंचवाटी जो एक की पार्ट रहा वाल्मीकि रामायणा का, ये कहाँ पे लोकेटेड है, तो सभी का आंसर सही है, तो सूरज वर्मा का आंसर भी करेक्ट, महाराष्ट्र इसका आंसर। आज का सवाल देखिए सी एच एस एल दो हज़ार अठारह का सवाल है, द्वारकाधीश टेम्पल गुजरात में है, कौन सी नदी के किनारे, डिटेल फॉर्म में बताइए, और बाकी जितनी भी नदी हैं उनके किनारे कौन से शहर हैं ये ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। मेरा आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, aman sir wifistudy सोड, आपको PDF और लिंक मिल सके। दोस्तों आज का सेवन ए एम का मैराथन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, लिंक इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसलिए डाला है कि आपको ईजिली एक्सेस हो सके। बस एक रेफर कोड लाइव अमन यूज़ करो, उस लिंक को ओपन करो वीडियो से और लाइव जुड़ जाओ सेवन टू टेन ए एम। तो लाइव देखिए इस क्लास को, फ्री क्लास है। बाकी आप मेरे कोर्सेज में ज़रूर जुड़े, इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है। अगर आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्पेशल जो कोर्सेज हैं आपके कंप्लीट टीचर्स के एक्सेस होंगे, अनलिमिटेड होगा सब कुछ, ठीक है, PDF एक अच्छे विजुअल कंटेंट के साथ मिलेगी। ये सब चीज़ें आप प्लस कोर्स में ही अवेल कर पाएंगे। और प्लस कोर्सेज में आपको बेनिफिट क्या रहते हैं कि आप हर एक एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं एक बेहतर स्ट्रक्चर्ड तरीके से। एग्जाम्पल ssc का गोल सेलेक्ट करें, जब आप रेफर कोड इधर लाइव अमन लगाएंगे ना, आपकी फ़ीस ये कम होके इतनी हो जाएगी, मतलब इतनी कम फीस में आप चौबीस मंथ के पैटर्न में पढ़ सकते हो। और इसमें चौबीस मंथ भी नहीं, आपको आठ मंथ एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, तो आप ऑब्वियसली जो है ज़्यादा मंथ पढ़ पाओगे, ठीक है। तो ये आपके लिए बेनिफिशियल है, तो आप चौबीस मंथ सेलेक्ट करें। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। रेफर कोड चाहे आप फ्री क्लास में एंटर करो और चाहे आप प्लस कोर्सेज में, रेफर कोड रहेगा लाइव अमन, थोड़ा आपको बेनिफिट हो सके। तो यूटिलाइज करिए, सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thanks a lot for watching.